रोजाना चलते रास्ते से ओवरलोड ट्रक दो साल पहले लाखों रुपए खर्च कर बनाया गया था पालोरा पिपला मार्ग। पालोरा ग्राम से लेकर पिपला गांव तक मुख्यमंत्री ग्राम सड़क योजना के तहत लाखों रुपए खर्च कर पक्का डांबर रास्ता पिछले साल डेढ़ साल पहले बनाया गया था। पंद्रह साल बाद यह रास्ता बनाए जाने से पिपला, गवना, करंडा, वाधोड़ा और भी ग्रामवासी तथा स्कूली छात्र इस रास्ते पैदल, मोटरसाइकिल छोड़े वाहनों से आना जाना करते थे। पिपला गांव के पास पेंच नदी बहती है, जिससे बड़े पैमाने पर रेत का भंडार है। कुछ दिन पहले यहाँ के रेत घाट का लीलाव किया गया, तब से यहाँ के रेत की ढुलाई बड़े वाहनों से लगातार की जा रही है, जिसमें बड़े वाहनों में क्षमता से ज्यादा रेत की ढुलाई होने से पिपला पालोरा मार्ग पूरी तरह उधड़ जाने से यहाँ का पक्का डांबर रास्ता गड्ढों में तब्दील हो गया है। वहीं रास्ते में बड़ी बड़ी दरारें पड़ी है, गड्ढों में बरसात का पानी जमा हो रहा है। रास्ते में गिट्टी मुरुम बिखर गया। रास्ते में अनेक जगह रास्ता पूरी तरह से तहस नहस हो गया। भारी वाहनों के गुजरने से यह रास्ता न डांबर का, मुरम का, न गिट्टी का, इस तरह का हाल इस रास्ते का हुआ है। इसी वजह से यहाँ से आने जाने वाले लोगों को इस रास्ते से चलना, वाहन चलाना, बैलबंडी ले जाना बहुत मुश्किल हो गया है। वहीं स्कूली बच्चों को यहाँ से आना जाना करना चांद हथेली पर लेकर चलना जैसे है। छोटे वाहन चालक अपने वाहन चलाते समय फिसल कर घायल होने की घटनाएं आम बात हो गई है। जहां डामरी रास्ता था, आज वहां पर न तो डामरी रास्ता है, न ही गिट्टी मुरम का रास्ता बचा है। रेत की ढुलाई करते समय बड़े ट्रकों में क्षमता से ज्यादा रेत भरकर रेत की ढुलाई की जाने से इस रास्ते का हाल बहुत ही बुरा हो चुका है। इस बारे में यहाँ के स्थानिकों ने तहसीलदार पारशिवनी, पुलिस अधिकारी से शिकायत करने के बावजूद अधिकारियों ने इस ओर अनदेखा कर दिया। अवैध ओवरलोड ट्रकों पर कार्रवाई नहीं की, न ही किसी प्रकार की सूचना अवैध क्षमता से अधिक ढुलाई करने वाले वाहन चालक मालिकों को दी। अधिकारियों को न कार्रवाई करने की वजह से यहाँ का रास्ता बदहाल हो गया है। समय रहते कार्रवाई की जाती तो आज इस रास्ते का हाल बेहाल नहीं होता। जिलाधिकारी nagpur स्वयं यहाँ के हालात का जायजा ले और यहाँ होने वाली ओवरलोड ढुलाई करने वाले वाहनों पर तुरंत कार्रवाई करने की मांग जोर शोर से हो रही है। वहीं इस समस्या की ओर लापरवाही बरतने वाले संबंधित अधिकारी पर कार्रवाई करने की मांग स्थानीय नागरिकों द्वारा की जा रही है।
साहेब यांना मी निवेदन दिलं, परंतु याकडे त्यांनी दुर्लक्ष केलं. तसेच मी पोलीस स्टेशन पारशिवनीलासुद्धा निवेदन दिलं. प्रशासनाने पूर्णपणे दुर्लक्ष दिल्यामुळे आज या पिपळा पालोरा हा रोड पूर्णपणे नाशिवंत झालेला आहे. तरी ह्या रोडाकडे जर तात्काळ लक्ष दिलं असतं तर आज असा दुर्दशा झाली नसती आणि तसेच विद्यार्थ्यांनासुद्धा खूप मोठ्या प्रमाणे तकलीफ होऊन राहिली. आणि याकडे तात्काळ लक्ष द्यावं अन्यथा प्रहार संघटना मोठ्यापणाने आंदोलन करेल अशी मी त्यांना सूचना देते.
ते पिपळा पिपळा ते डोरली हा सहा किलोमीटरचा रस्ता ग मुख्यमंत्री ग्रामसडक योजनेअंतर्गत तसेच पंतप्रधान ग्रामसडक योजनेअंतर्गत मागील दोन वर्षाआधी बनवण्यात आला होता. हा रस्ता एवढा सुंदर झाला होता की यावरून विद्यार्थी गावकरी व इतर वाहने छोटी मोठी वाहने मोठ्या ह्याच्याने जात होती. पण काही दिवसाआधी येथील पेज नदीवरील रेती घाट याचे लिलाव झाला. त्यामुळे या रस्त्यावरून मोठ्या प्रमाणात रेतीची वाहतूक होते. त्यामध्ये त्या वाहनामध्ये मोठ्या प्रमाणामध्ये रेती भरली जाते. ती रेती या रस्त्याला एवढी जड झाली आहे की तो रस्ता सहन करू शकला नाही. सतत या रस्त्यावरून मोठ्या प्रमाणामध्ये रेतीची वाहतूक केली जाते डुलाई केली जाते. त्यामुळे हा रस्ता अतिशय निकृष्टपणे खराब झालेला आहे की ज्याची कल्पना करू शकत नाही. येथील विद्यार्थी असो गावकरी असो व येथील लहान वाहने असो आपला जीव मुठीत घेऊन इथून जातात. याबाबत म येथील एक कार्यकर्त्यांनी मान्य जिल्हाधिकारी माननीय तहसीलदार माननीय पोलीस निरीक्षक यांना एक लेखी निवेदन दिलं होतं की या रस्त्यावरून होत असलेली वाहतूक ही मोठ्या प्रमाणात होते आणि जड वाहतूक असल्याने इथे रस्ता खराब होते. पण या जिल या तहसीलदारांनी तहसीलदारांनी आणि येथील पोलीस निरीक्षकांनी किंवा पोलीस विभागाने लक्ष दिले नाही तर वाहतूक पोलीस तर मुळीच इथे येत नाही आणि पाहत नाही आणि या येथील वाहतुकीला बंधन घालत नाही. त्यामुळे आपण पाहू शकता माझ्याकडे इथे किती मोठ्या प्रमाणामध्ये इथे रेती साचलेली आहे पाणी साचलेलं आहे गड्डा पडलेला आहे. रस्ता जो डांबरीकरण रस्ता होता तो पूर्णपणे नेस्तनाबूत झालेला आहे आणि या रस्त्यावरून जाताना आता लोकांना जीव मुठीत घेऊन जावा लागतो. अनेक अपघात झालेले आहेत. तरीही प्रशासन एवढं होऊनही प्रशासन तहसीलदार पोलीस विभाग वाहतूक विभाग या जळ वाहतुकीकडे लक्ष देत नाही. यांना एक प्रकारचे अभय देण्याचं काम करत आहे असा आरोप येथील स्थानिकांनी प्रशासनावर केला आहे. करिता जर तात्काळ या रस्त्यावरून जड वाहतूक थांबवली नाही तर येणाऱ्या काळामध्ये येथील जनता रस्त्यावर उतरून आंदोलन करतील व या येथील होणारी वाहतूक बंद करतील अशी त्यांनी चेतावणी दिली आहे. मी Rupesh Khandare B C N news.
BCN news के लिए पारशिवनी से रुपेश खंडारे की रिपोर्ट।